इजरायल डिफेंस फोर्स यानी कि I D F ने गाजा में एक बड़ी सुरंग को खोज निकाला है। इस सुरंग गाजा में हमास चीफ के भाई और उसके राइट हैंड मोहम्मद सिनवार ने खुद बनवाई थी। सुरंग चार किलोमीटर लंबी और पचास मीटर गहरी है। इसमें लड़ाई के लिए कई तरह के इंतजाम भी किए गए थे। रविवार को I D F ने इस सुरंग का पर्दाफाश किया और कहा कि ये हमास का रणनीतिक तौर पर एक अहम ठिकाना था, जिसे अब इजरायली सेना ने अपने नियंत्रण में ले लिया है। हालांकि इससे हमास के लोग पहले ही जा चुके थे। साथ ही I D F का कहना है कि ये सुरंग गाजा में अब तक पाई गई सबसे बड़ी और लंबी सुरंग है। उनके मुताबिक सुरंग से मिली हमास की वीडियो सर्विलेंस सहित विभिन्न खुफिया वस्तुओं से ये पहचान हुई है कि यहाँ मोहम्मद सिनवर रहा है और गाजा में युद्ध शुरू होने से पहले यह हमास के लोग भी रहा करते थे, लेकिन जंग शुरू होने के बाद से सिनवर और दूसरे सीनियर कमांडर इस सुरंग में नहीं आए, लेकिन लड़ाके इसका इस्तेमाल लगातार करते रहे हैं।